नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Raja Awasthi और आज के हमारे इस टॉपिक में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज का ये टॉपिक, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा होगा या आपने टाइटल में पढ़ा होगा कि अगर आप एक वेडिंग photographer हैं और आप ये करेंगे तो आपका client तुरंत फोटो सिलेक्शन करके दे देगा। अब client photo selection करके क्यों देगा, ये जो टॉपिक है ये वेडिंग फोटोग्राफर्स के लिए है स्पेशली। वेडिंग फोटोग्राफर्स को बेसिकली बहुत सारी प्रॉब्लम जाती है कि यार हमारा जो client है वो फोटो सिलेक्शन करके नहीं दे रहा है, मैंने पूरे फोटो दे दिए हैं उसके बाद भी मुझे पेमेंट नहीं आ रहा है एंड एक्सेट्रा एक्सेट्रा, बहुत सारी दिक्कत है। तो आज का ये टॉपिक इसी के ऊपर है। मेरा नाम है Raja Awasthi एंड आइए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों अगर आप ये करेंगे तो आपका client फोटो सिलेक्शन करके तुरंत दे देगा। ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। लेकिन इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले मैं थोड़ा सा अपने बारे में बता दूं कि दोस्तों अगर आप ऑनलाइन ट्रेनिंग करना चाहते हैं तो हमारी एक वेबसाइट है school dot Raja Awasthi dot com. वहाँ पे आप जाके बहुत सारे टॉपिक्स पे ऑनलाइन ट्रेनिंग कर सकते हैं, सिनेमेटोग्राफी पे, फोटोग्राफी पे, प्री वेडिंग पे, how to start photography business पे। अगर आप फोटोग्राफी बिजनेस करना चाहते हैं तो उसे किस तरीके से आपको सक्सेसफुली रन करना चाहिए, इन सारे टॉपिक्स पे। तो अगर आपने अभी तक हमारे वेबसाइट को आ, सर्च नहीं किया है, अगर आपने अभी तक हमारे वेबसाइट में नहीं गए तो ज़रूर जाके एक बार देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक कि आप क्या करें ऐसा कि आपका client आपको फ़ोटो सिलेक्शन करके तुरंत दे दे। देखिए दोस्तों, कोई भी चीज़ जादू वाली चीज़ नहीं होती है। इसको इस तरीके से समझते हैं कि अगर मैं अपनी बात करूं, मेरे साथ भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम जाती थी कि यार फ़ोटो जो था वो सिलेक्शन करके client देता नहीं था, हम वीडियो बना के दे दिया करते थे। एंड उस कंडीशन पे हमको सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम ये जाती थी कि कई बार तो client एक साल डेढ़ साल तक भी एल्बम नहीं बनवाता था, और कुछ कुछ client तो मेरे पास भी ऐसे हैं जिन्होंने आज तक एल्बम नहीं बनवाया। लेकिन अगर मैं उन क्लाइंट्स को या अपने पैटर्न को उसी तरीके से रखता तो डेफिनेटली आज मुझे भी ये प्रॉब्लम आती। तो आइए मैं आपको बताता हूँ कि पैटर्न कैसे सेट करना है। दोस्तों इसको थोड़ा सा स्टार्ट से करते हैं, थोड़ा सा समझने की कोशिश करिएगा क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दा है। अगर आप हड़बड़ी में हैं तो अभी ये वीडियो बंद कर दीजिए, अगर आप हड़बड़ी में नहीं हैं तो आप प्रॉपर वे पे सुनेंगे तो आपको ये चीज़ें समझ में आएंगी। तो दोस्तों सबसे पहले आपको काम ये करना है कि आपको टर्म्स एंड कंडीशंस वाली चीज़ें बनानी है, या अगर आप टर्म्स एंड कंडीशन नहीं बनाते हैं तो ये प्रॉब्लम आपके साथ हमेशा रहेगी। जैसे मैं अगर अपनी बात करूं तो आज के डेट में अगर मेरे पास कोई भी client आता है तो मैं सबसे पहले उनको बोलता हूं कि भैया एल्बम का जो चार्ज है वो मैं नहीं लूँगा, एल्बम मेरे हिसाब से कोई मायने नहीं रखता है।
मैं ये बोलता हूँ कि एल्बम के चार्जेस ही अलग हैं, मैं फोटोग्राफी के चार्जेस लेता हूँ। अगर मैंने पचास हज़ार रुपये लिए हैं, मान के चलिए अगर मैंने पचास हज़ार रुपये लिए हैं वेडिंग फोटोग्राफी के लिए, तो उसमें एल्बम एक्स्ट्रा होता है हमेशा। या ये हो सकता है कि एल्बम का मैंने सिर्फ पंद्रह हज़ार जोड़ा है, बाकी पैंतीस हज़ार रुपये जो है वो मेरी वेडिंग फोटोग्राफी क्लिक करने के पैसे हैं। तो क्या आप ऐसा करते हैं? अगर ऐसा नहीं करते हैं तो डेफिनेटली आपको ये प्रॉब्लम जाएगी ही जाएगी। अब ये मैंने क्यों बताया, अगर आप फोटोग्राफी करने का पैसा लेते हैं तो डेफिनेटली दोस्तों आपको कभी भी प्रॉब्लम नहीं जाएगी। तो अब ये सवाल था कि भाई आपका client आपको तुरंत सिलेक्शन कैसे करके कैसे दे देगा। तो देखिए मैंने इसको दो चीज़ों में डिवाइड किया, एक फोटोग्राफी और एक दूसरा एल्बम। तो मेरी client से जो डील होती है वो कुछ इस तरीके से होती है कि जब भी, भी मैं फोटोशूट के लिए, किसी भी वेडिंग शूट के लिए बुकिंग करता हूँ, अगर सपोज मैंने पचास हज़ार रुपये में वो बुकिंग तय की है तो मैंने उनको ये बताया कि भैया ये पैंतीस हज़ार रुपये मेरे फोटोग्राफी के पैसे हैं और ये पंद्रह हज़ार रुपये आपके एल्बम का पैसा है। तो जैसे ही फोटोग्राफी होती है मेरे टर्म्स एंड कंडीशन में ये क्लियर कट लिखा हुआ रहता है कि भैया आपको ये पैंतीस हज़ार रुपये हमको दे देने हैं आफ्टर वेडिंग शूट। अब चाहूँ तो मैं उसको दस हज़ार, दस हज़ार और पंद्रह हज़ार करके ले लूँ, या मैं पंद्रह और पंद्रह तीस करके ले लूँ, पंद्रह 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 और बीस करके ले लूँ, कोई भी कंडीशन पे मुझे वो पैंतीस हज़ार रुपये ले लेने हैं। एंड उसके बाद मैं उन फोटोज़ को ना ही आ, ना ही कंप्रेस करता हूँ और ना ही कुछ करता हूँ, सिर्फ बेसिक एक करेक्शन करता हूँ। जो फोटो अच्छे नहीं उनको पहले से हटा देना ताकि ख़राब फोटोज़ ना जाएं। जो अच्छे फोटोज़ हैं, मान लीजिए हमने तीन हज़ार फोटोज़ खींचे हैं तो हो सकता है उसमें से दो सौ फोटो ख़राब होंगे, तो बाकी फोटो जो फोटोज़ ख़राब है उनको डिलीट करके हम सीधा सीधा client को दे देते हैं। अब दोस्तों अगर वो client हमें पैसे देता है तो भी ठीक है, हमें पैसे नहीं देता है तो भी ठीक है, क्योंकि हमको पता है कि हमारे पैंतीस हज़ार रुपये ऑलरेडी हमारे पास आ चुके हैं एंड हम बेफिक्र रहते हैं कि अब वो जब भी फोटो सिलेक्शन करके देगा वो उसका हेडेक है। हमने पता है कि वो पंद्रह हज़ार रुपये हमको लगने हैं एल्बम बनाने के लिए, तो वो जो पंद्रह हज़ार रुपये वो हम अपने फोटोग्राफी के इनकम में काउंट करते ही नहीं है। हमको पता है कि उतने पैसे लगने ही लगने। तो हम क्या करते हैं, ऑलरेडी पैसे लेने के बाद जब जब वो फोटो सिलेक्शन करके देता है तो उनसे हम पैसा लेते हैं कि भैया ये पंद्रह हज़ार रुपये आपका बचा है, एंड अगर नहीं भी लेते हैं तो वो एल्बम हम बनवा देते हैं और एल्बम बनवा के दे, उनको जब देते हैं तो हमको तुरंत पैसे मिल जाते हैं। अब क्यों मिल जाते हैं या क्यों वो हमको तुरंत फोटो सिलेक्शन करके दे देता है, क्योंकि देखिए client को ये लगता है कि वो पचास हज़ार रुपये में फोटोग्राफी प्लस एल्बम का काम उन्होंने दिया हुआ है, तो जब वो पैंतीस हज़ार रुपये ऑलरेडी दे चुका है, उनको लगता है कि हाँ यार मैंने इतना पैसा दे दिया, तो उनको लगता है कि नहीं यार फटाफट मैं अपना काम कर दूं और मेरा एल्बम मेरे घर आ जाए। जबकि आपके साथ या दूसरे फोटोग्राफर्स के साथ प्रॉब्लम ये होता है कि बेसिकली अगर उन्होंने पचास हज़ार रुपये में काम लिया है तो बहुत सारे फोटोग्राफर्स इस तरीके से काम लेते हैं कि हाँ भैया ये पचास हज़ार रुपये आपके एल्बम का प्राइस है, और ये पच्चीस हज़ार रुपये आपके वीडियो का प्राइस है। सपोज आपने पचहत्तर हज़ार में काम ले लिया है, तब photographer के साथ ये दिक्कत होती है कि client उनसे वीडियो ले लेता है और बोलता है जब एल्बम बनेगा तो पैसा ले जाना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। देखिए वो अपने जोन से अपना पैसा बचा रहे हैं, लेकिन आपको अगर आप फोटोग्राफी बिजनेस करते हैं तो आपको फोटोग्राफी बिजनेस करने का आइडिया होना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मुझे आपको आज सिर्फ इतना ही बताना था कि आपको अपने पैटर्न पे ध्यान देना है, आपको फोटोग्राफी का पैसा लेना है, ना कि एल्बम का पैसा लेना है। अगर आप इस पैटर्न पे काम करेंगे तो डेफिनेटली आपका पैसा कभी नहीं रुकेगा। एंड जब से मैंने ये स्टाइल अपनाया है, अगर मैं दूसरे फोटोग्राफर्स की बात करूं, किसी दूसरे बड़े photographer की बात करूं, हालांकि मैं तो बहुत छोटा photographer हूं, बट अगर मैं किसी दूसरे बड़े photographer की बात करूं जिन लोग बहुत बड़े बड़े पैकेज लेते हैं, जिन लोग 10 लाख, 20 लाख, 50 लाख, एक एक करोड़ तक का भी पैकेज लेते हैं, तो क्या आपको क्या लगता है कि वो एल्बम के हिसाब से पेमेंट लेते होंगे? ना, अगर वो एल्बम के हिसाब से पेमेंट लेंगे तो इतना पैसा कोई भी नहीं ले सकता। आपको पेमेंट लेना है फोटोग्राफी के हिसाब से, आपको पैकेजेस लेना है फोटोग्राफी के हिसाब से। अगर आप फोटोग्राफी के हिसाब से पैकेज लेंगे तो आपको कभी भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, ये मेरा आपसे वादा है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। हम हमारे नेक्स्ट टॉपिक में इससे रिलेटेड और भी कुछ अच्छे वीडियोस लाने वाले हैं। दोस्तों अगर आपने अभी तक मुझे instagram में फॉलो नहीं किया है तो इस raja awasthi zero zero seven ये मेरे instagram आईडी है, आप मुझे ज़रूर फॉलो करें, वहाँ पे भी बहुत सारे updates आपको मिलते रहते हैं। एंड अगर अभी तक आपने ऑनलाइन कोर्स हमारा नहीं देखा है तो ज़रूर जाएं, ऑनलाइन कोर्सेज के साथ आप बहुत सारी क्रिएटिविटी कर सकते हैं बहुत ही कम प्राइस में। आज का ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much, keep watching.